जय Hind students, this is Munish Kumar and I welcome to all of you in this video. बच्चों, आज इस वीडियो में हम फोर्थ क्लास की NCERT की Marigold की जो इंग्लिश की बुक है उसकी unit eight going to buy a book की स्टोरी को डिस्कस करने जा रहे हैं। सो लेट्स स्टार्ट. तो चलिए स्टार्ट करते हैं। The title of the story is going to buy a book, यानी बुक खरीदने जाते हुए, बुक खरीदने के लिए जाते हुए। तो चलिए पढ़ते हैं। वन डे, एक दिन, grandfather gave my brother, grandfather ने मेरे ब्रदर को, एंड मी, और मुझे, सम मनी, कुछ पैसे दिए। गो एंड बाय बुक्स, जाओ और बुक्स खरीदो। ही सेड, उन्होंने कहा। We were both very happy, हम दोनों बहुत ज़्यादा खुश थे। बोथ मीन्स दोनों, वेरी हैप्पी मीन्स खुश थे, बहुत खुश थे। We both love to read, हम दोनों को बुक्स पढ़नी बहुत ज़्यादा पसंद थी। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। शुड वी गो नाउ, क्या हम अब जाएं, अभी जाएं? शुड वी गो लेटर, या हम बाद में जाएं? शुड वी गो टुडे, क्या हम आज जाएं? शुड वी गो टुमारो, या हम कल जाएं? तो बच्चों देखो, इस तरह के जो मीन्स टू से थॉट्स थे उनके माइंड में आने लगे बच्चों के कि हम अभी जाएं या बाद में जाएं, हम आज जाएं या कल जाएं, हम, हम, हमने भी कोई काम करना होता तो ऐसे सोचते हैं ना। तो अभी देखते हैं इन्होंने क्या डिसाइड किया। We decide to go right now, हमने डिसाइड किया, डिसाइडेड टू गो, जाने का, राइट नाउ, अभी के अभी, कि चलो अभी चलते हैं। तो देखते हैं आगे क्या बनता है। नेक्स्ट पढ़ते हैं। Should we go to the big market, क्या हमें बड़ी बड़ी मार्केट में जाना चाहिए, बिग मार्केट में? Should we go to the small shop, या हम किसी छोटी सी दुकान में जाएं? शुड वी गो विद समबडी, क्या हम किसी को साथ लेके जाएं? शुड वी गो अलोन, या हम अकेले जाएं? तो इस तरह के फिर से क्वेश्चंस आए कुछ बेटा। तो देखिए ये जो क्वेश्चंस हैं ये अपने आप से कर रहे हैं ये, कि हम बिग मार्केट में जाएं या हम स्मॉल शॉप में जाएं, हम किसी के साथ जाएं या हम अकेले जाएं। तो अभी देखते हैं ये क्या डिसाइड करते हैं।
We decided to go हमने डिसाइड किया जाने के लिए टू द स्मॉल शॉप छोटी दुकान पे। Just the two of us हम दोनों ने सोचा हम दोनों ही चलते हैं बस। तो हम दोनों ही गए अकेले दो जने गए कहाँ पे? एक छोटी सी दुकान पे। चलिए आगे बढ़ते हैं। We like the small book shop हमें वो छोटी सी जो बुक शॉप थी, वो बहुत पसंद थी। इट इज़ स्मॉल यह छोटी है but it has many books पर इसके पास कई बुक्स हैं। The man in the shop shop में जो आदमी था लाइक्स अस वो हमें पसंद करता है। ही ऑलवेज हेल्प्स अस वह हमेशा हमारी मदद करता है। तो चलिए आगे फिर से कुछ क्वेश्चंस माइंड में आए तो देखते हैं क्या आ रहे हैं इनके माइंड में। Should I buy a book with a lot of pictures क्या मुझे ऐसी बुक खरीदनी चाहिए जिसमें बहुत सारी पिक्चर्स हो? Should I buy a book with a lot of stories या मुझे ऐसी बुक खरीदनी चाहिए जिसमें बहुत ज़्यादा स्टोरीज हो? Should I buy a thin book क्या हमें, क्या मुझे कोई पतली किताब खरीदनी चाहिए? I could not decide मैं ये डिसाइड नहीं कर पाई। ठीक है? तो चलिए आगे बढ़ते हैं। We did not know हमें नहीं पता था विच बुक टू बाय कौन सी बुक खरीदनी है। The man in the shop उस शॉप में जो आदमी था स्माइल्ड एट अस उसने हम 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 पे स्माइल की, एक स्माइल मीन्स मुस्कुराए वो हमें देख के। Relax relax come with me relax means आराम से आराम से मेरे साथ आओ। He said उन, उसने कहा these books are about animals ये जो बुक्स है तो उस आदमी ने दिखाया कि ये जो बुक्स हैं, ये वाली कुछ पॉइंट किया, इशारा किया कि ये जो बुक्स है, ये एनिमल्स के बारे में है। Those are about machines और वो वाली जो दूसरी साइड बुक्स हैं, वो मशीन्स के बारे में बुक्स हैं। Those over there are about wars और कुछ और जो उस तरफ़ पड़ी हैं, दूसरी तरफ़ पड़ी हैं, वो वॉर्स के बारे में वॉर होता है युद्ध। युद्धों के बारे में जो स्टोर बुक है, वो लिखी हुई है। टेक what you want कोई भी ले जाओ जो तुम्हें चाहिए। I picked some books मैंने कुछ बुक्स उठाई। My brother picked some books मेरे ब्रदर ने भी कुछ किताबें उठाई। I sat on the floor मैं फ्लोर मीन्स फ्लोर मीन्स फर्श। मैं फर्श पे बैठ गई।
He sat on a chair और वो किसी चेयर पे बैठ गया। आप देख रहे हो ना यहाँ पे देखो, जो गुड़िया है वो फर्श पे बैठी है और जो लड़का है, जो ब्रदर है वो चेयर पे बैठा है, ठीक है? तो चलिए आगे। And we read and we read and we read और इस तरह मैं फर्श पे बैठ के और मेरा ब्रदर जो है चेयर पे बैठ के पढ़ते गए पढ़ते गए और पढ़ते गए। चलिए आगे बढ़ते हैं। हाँ जी लास्ट पेज है बच्चों page number 142 It was very quiet बहुत ज़्यादा शांति थी। कहाँ पे? बुक शॉप पे। There was no sound कोई आवाज़ नहीं थी। वन आवर पास्ट एक घंटा बीता। टू आवर्स पास्ट दो घंटे बीते। फाइनली आखिरकार वी न्यू हमें पता चला विच बुक्स टू बाय हमने कौन सी बुक्स खरीदनी है। The man in the workshop smiled at us जो आदमी था बुक शॉप में, वो हमारी ओर देख के मुस्कुराया। I got a fat book with many stories मैंने एक बड़ी मोटी सी बुक ली, जिसमें काफ़ी सारी ढेर सारी कहानियाँ थी। My brother got a big book with many pictures और मेरे जो भाई, मेरा जो भाई था, भैया थे, उन्होंने एक बड़ी सी बुक ली big book with many pictures कई तस्वीरों वाली, कई तरह की पिक्चर्स वाली। वी रैन होम हम घर गए to our grandmother grandfather हमारे दादा के पास, दादाजी के पास। We climbed on his bed हम उनके बेड पे चढ़ गए। अब देख रहे हैं ना पिक्चर में, ये देखिए पिक्चर देखो दोनों ब्रदर एंड सिस्टर दोनों जो है दादाजी के बेड पे चढ़े हुए हैं। He put his arms around us उसने अपनी आर्म्स को हमारे अराउंड घुमाया। एंड then और उसके बाद we read and read and read हम पढ़ते गए पढ़ते गए और पढ़ते गए। So this was the whole story ये सारी स्टोरी थी बच्चों। तो इस स्टोरी में हमें एक ही लेसन जो सीखने को मिलता है कि वी शुड लव बुक्स हमें बुक्स से प्यार करना चाहिए एंड हमें जो हमारे हमें कुछ पॉकेट मनी मिलती है, उसमें से कुछ पैसे बचा के कोई ना कोई बुक खरीदते रहना चाहिए और उसको पढ़ते रहना चाहिए, क्योंकि जित बुक्स हमारी सबसे बेस्ट फ्रेंड होती है। बुक्स से जो आपको ज्ञान मिलेगा वो कहीं और से कभी भी नहीं मिलेगा। तो बुक्स से आप ढेर सारे महान व्यक्तित्व वाले महापुरुषों से भी सीधे मुलाकात कर सकते हो, उनके विचारों को पढ़ सकते हो। तो चलिए, thank you for very much for watching this video, thanks a lot. And अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इसको ज़रूर लाइक और सब्सक्राइब करो मेरे YouTube channel Munish Kumar the Educator को। इस तरह की और वीडियोस भी वहाँ पे आपको देखने को मिलेगी। Thank you, thank you so much.